सुप्रभात कक्षा द्वितीय, बच्चों विषय आपका हिंदी रिमझिम। तो चलिए आप भी अपनी हिंदी की पुस्तक रिमझिम खोल लीजिए और इसमें देखिए, इसमें हम अध्ययन कर रहे थे आपके छठवें अध्याय बहुत हुआ कविता का, और इसी के बाद हमने इसी से संबंधित काले मेघा पानी दे कविता का अध्ययन किया, और जिसमें हमने पढ़ा कि किस तरह सभी बादलों से बरसने के लिए, वर्षा करने के लिए प्रार्थना कर रहे हैं और बारिश होने पे किस तरह से खुशियाँ मनाने की बात की जा रही है। तो आज हम इस अध्याय में जो कठिन शब्द हैं उनका अर्थ अपनी कॉपी में लिखने का प्रयास करेंगे। तो चलिए आप भी अपनी हिंदी की कॉपी खोल लीजिए और देखिए। तो देखिए बच्चों, आप भी अपनी हिंदी की कॉपी में सबसे पहले आज की दिनांक 10 सितंबर 2021 डाल दीजिए, फिर पाठ संख्या छः, फिर ऊपर लिखेंगे आप बहुत हुआ, और फिर देखो इस तरह से आप लिख लेंगे कि काले मेघा पानी दे। ठीक है, क्योंकि ये बहुत हुआ अध्याय के ही अंदर है, अंतर्गत आती है काले मेघा पानी दे, तो आप इन दोनों को साथ में लिख देंगे इस तरह से। फिर है यहाँ पर देख लो कठिन शब्दों के अर्थ। तो यहाँ पर जो हमने कविता में कुछ कठिन शब्द पढ़े उनका अर्थ हम कॉपी में लिखेंगे। तो देखो सबसे पहले आप लिखेंगे मेघा। मेघा मीन्स बादल, बादल जिन्हें आप क्लाउड्स कहते हैं, तो मेघा मतलब बादल। और जब काले बादल छाते हैं तभी बारिश होती ना, तो मेघा बादल। फिर है दूसरा गुड़धानी। गुड़धानी, गुड़धानी गुड़ में गुड़ मिलाकर बनाया गया धान का लड्डू, उसे गुड़धानी कहा जाता है। तो यहाँ पे गुड़धानी का अर्थ लिखेंगे आप, गुड़ मिलाकर बनाया गया धान का लड्डू। देख लीजिए गुड़ और धानी, धान, धान मतलब चावल का दाना और गुड़ आपको पता ही है गुड़, तो गुड़ और धान को मिलाकर बनाया गया लड्डू गुड़धानी। तो इस तरह से आप लिखेंगे गुड़ मिलाकर बनाया गया धान का लड्डू, धान मतलब चावल का लड्डू। ठीक है, फिर तीसरा देखो इसमें खलिहान, खलिहानों या खलिहान कुछ भी लिख सकते हैं आप। तो खलिहान वो स्थान होता है जहाँ फ़सल या अनाज रखा जाता है। आपने पढ़ा ना इसमें कविता में कि खेतों से खलियानों तक तो यहाँ पे खलियानों का अर्थ है कि जहाँ फ़सलों को काट कर रखा जाता है, अनाज रखा जाता है, उन्हें खलियान कहा जाता है। तो खलियानों का अर्थ लिखेंगे आप, जहाँ फ़सल या अनाज रखा जाता है। फिर चौथा है इसमें धानी धानी, यहाँ पे धानी। धरती को रंग धानी दे। रंग की बात की जा रही है तो यहाँ पे रंग धानी मतलब हल्का हरा रंग। आपने धान का पौधा कभी देखा होगा, जब धान का पौधा कैसे रंग का होता है? हल्का हरे रंग का होता है तो उसे धानी रंग कहते हैं, हल्का हरे रंग का। तो धरती को क्या दे? चारों ओर हरियाली दे, हरा रंग दे। जब वर्षा होती है तो चारों ओर हरियाली छाती है ना तो इसलिए कहा जा रहा है धरती को रंग धानी दे मतलब धरती को हरा रंग दे, हल्का हरा रंग दे, धान के पौधे जैसा। धान के पौधे जैसा इस तरह भी लिख सकते हैं आप, धान के पौधे जैसा हरा, हल्का हरा रंग दे। फिर पांचवा लिखेंगे आप ताल। ताल मतलब तालाब। आपने देखे होंगे बड़े बड़े तालाब। तालाब। फिर है छठवां तलैया। ताल तलैया। ताल तो बड़े तालाब हो जाते हैं और तलैया होते हैं छोटे छोटे जो तालाब होते हैं उन्हें तलैया कहा जाता है। तो तलैया का अर्थ लिखेंगे आप छोटा तालाब। फिर सातवां है दाना पानी। दाना पानी मतलब दाना अन्न भोजन, है ना? दाना पानी अन्न भोजन लिखेंगे। और फिर आपको पता है पानी जल पानी, है ना? तो दाना पानी मतलब भोजन जल मिलेगा हमें। जब वर्षा होगी तो भोजन भी मिलेगा, फ़सल अच्छी होगी तो भोजन मिलेगा और पानी तो मिलेगा ही। फिर आठवां लिखेंगे आप जिंदगानी। जिंदगानी मतलब जीवन। आठवां जिंदगानी जीवन। तो इस तरह से आप भी अपनी हिंदी की कॉपी में इन शब्दों के अर्थ लिखेंगे। तो चलिए बच्चों, आज आप इन शब्दों के अर्थ अपनी हिंदी की कॉपी में लिख लीजिए। तो धन्यवाद बच्चों।